Hello everyone, welcome to Geo Science Academy. My name is Sumit and आज हम हमारा Polity का फर्स्ट चैप्टर आगे कंटिन्यू करेंगे। हमने आ, पहले वीडियो में देखा था कि हमने 1773 से हमने 1857 तक कवर किया था। आज हम आगे का सेकेंड पार्ट देखेंगे, क्राउन रूल, जो हम कवर करेंगे 1858 से 1947। आप सबको पता है कि 1947 में आज़ादी मिली थी। तो यहाँ से लेके यहाँ पे क्या रूल हुआ, क्या चेंजेस हुए, क्या एक्ट आए, क्या एक फ्रेमवर्क बना है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, वो आज हम आगे देखेंगे। ठीक है, so without wasting our time हम आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हम अपना कंपनी रूल। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखेंगे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858। ठीक है, अब ये सिग्निफिकेंट इसलिए because अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी, जिसे हम फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस कहते हैं, जिसे सिपाही म्यूटिनी के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, आप सबको पता है कि यहाँ पे पहली बार विद्रोह हुआ था एक मास लेवल पे इंडियंस के द्वारा ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में। ठीक है, उसके बाद से फिर ब्रिटिश गवर्नमेंट को कहने के लगा कि अब ईस्ट इंडिया कंपनी को गवर्न करने के अलावा हमें ऐसा करना चाहिए कि ईस्ट इंडिया कंपनी को हटा के डायरेक्ट रूल करना चाहिए कहाँ पे, इंडिया पे, क्योंकि अब इंडियंस को हमारे साथ लेना ज़रूरी है। अगर उनके ऊपर रूल करना है तो इंडियंस को शामिल करना ज़रूरी हो गया था। ठीक है, इसलिए यहाँ से गुड गवर्नमेंट भी स्टार्ट होना हो गई थी, ताकि हम इंडिया को थोड़ा सा अपने साथ लेंगे, वो डेवलपमेंट हल्का हल्का करेंगे, ताकि उनको भी लगे कि ब्रिटिशर डेवलपमेंट कर रहे हो और हम उनके गुलाम अभी तक रहे और आगे भी रहे। ठीक है, तो अब यहाँ पे इंडिया से रिलेटेड जितना भी गवर्नमेंट या फिर जो गवर्न होता था वो अब जो एलिजाबेथ थी, इज हर मैजेस्टी जिसे कहते थे, मैजेस्टी जो होते थे एलिजाबेथ, उनके अंडर में आएंगे और वही गवर्न करेंगे इंडिया को उनके अकॉर्डिंग। ठीक है, उसके बाद जैसे हमने पहले देखा था कि पहले गवर्नर ऑफ बंगाल हुआ करते थे, ठीक है, उसके बाद फिर गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल हो गए। ठीक है, उसके बाद फिर क्या हुआ, इनको हटा के गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल की जगह यहाँ पे हो गया गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया। तो जैसे जैसे एरिया उन्होंने कैप्चर करते गया, ब्रिटिश का कंट्रोल अच्छा होता गया, उन्होंने अपनी जो पोस्ट थी उपाधि बढ़ाते गए और चेंज करते गए। तो अब यहाँ पे क्या हुआ, अब गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया जो हुआ करते थे उन्हें अब वाइसरॉय ऑफ इंडिया की पोस्ट से रिप्लेस कर दिया गया। ठीक है, वाइसरॉय ऑफ इंडिया, और पहले वाइसरॉय कौन थे, लॉर्ड कैनिंग। ठीक है, ये भी UPSC ने काफ़ी बार पूछा गया है कि पहले वाइसरॉय कौन थे, लॉर्ड कैनिंग। वन वर्ड में इजीली ये आ सकता है।
ठीक है गाइस, जैसे मैंने आपको बताया कि यहाँ पे हम इम्पोर्टेंट जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वही कवर कर रहे हैं, तो मेक श्योर कि आप एक बार बुक से जाके रीड ज़रूर करें कि हमने क्या समझा है, कैसे रीड किया है, ताकि आप बेटर लिंक कर सकें। ठीक है, तो अब हम देखते हैं हमारा कि यहाँ पे डबल गवर्नमेंट जो स्टार्ट किया गया था, जिसने अगर पहला स्लाइड नहीं देखा, पहले वीडियो नहीं देखा, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि एक बार ज़रूर देखें, because आपको लेक्चर को लिंक करना होगा कि हमने पहले क्या पढ़ा है और अब क्या पढ़ रहे हैं, क्या चेंजेस हुए हैं। ठीक है, क्योंकि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का फ्रेमवर्क हम समझ रहे हैं। ठीक है, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड का पढ़ने का हमारा मेन एम यही है कि हमें समझना है कि उसका बेस कहाँ से बना है। जो आज हम लोकसभा, राज्यसभा, पार्लियामेंट जो आज हम फॉलो करते हैं, आज जो रूल्स है के एंड ऑल, ये कहाँ से स्थापना हुई, कहाँ से आए और हमने कैसे स्टार्ट किए थे, ये देखना है। ठीक है, तो जैसे कि हमने पहले देखा था 1773 में गवर्निंग बॉडी बनाई गई थी, किसे, कंपनी को गवर्न करने के लिए, ताकि इंडिया पे हम रूल कर सके ब्रिटिशर्स के द्वारा। तो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स और बोर्ड ऑफ कंट्रोल को अबॉलिश कर दिया गया था। ठीक है, उसके साथ ही साथ एक न्यू ऑफिस बनाया गया था सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के नाम से, secretary of state for India, जिसके अंडर में इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड और कंट्रोल पावर उसके हैंड में दी गई थी इंडिया से रिलेटेड रिलेटेड कि अब वो इंडिया से रिलेटेड डिसीजन अब वही लेगा। और secretary of state for India किसे रिस्पॉन्सिबल होगा, ब्रिटिश पार्लियामेंट को। ठीक है, ब्रिटिश कैबिनेट में उसे उस मेंबर को जगह दे दी गई। मतलब ये है कि यूके में जो पार्लियामेंट था वहाँ पे एक secretary of state for India के नाम से पोस्ट बनाई गई और अब वो उनके कैबिनेट का पार्ट है। अब इंडिया से रिलेटेड जो भी काम होंगे वो अब वही लेगा। ठीक है, और साथ ही साथ उसको एक पंद्रह मेंबर की काउंसिल भी सेटअप की गई इंडिया में। ठीक है, जो असिस्ट करेगी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को इंडिया से रिलेटेड, और वो सिर्फ एडवाइजरी बॉडी होगी। ठीक है, सिर्फ वो एडवाइस कर सकती है, उनके जो डिसीजन है वो बाइंडिंग नहीं है। वो अगर पूछेंगे सेक्रेटरी ऑफ स्टेट इनसे तब वो एडवाइस दे सकते हैं। ठीक है, और चेयरमैन कौन थे इनके, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट। तो ठीक है गाइस, यहाँ से देख सकते हैं हम कि कैसे यहाँ से उन्होंने पूरा कंट्रोल अपने हैंड में लेना स्टार्ट कर दिया था ब्रिटिश गवर्नमेंट ने। <coughs> सॉरी, ठीक है, तो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट और उसके अंडर में कौन रहेगा, ठीक है, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हो गए, उसके अंडर में होगा अपना यहाँ पे वाइसरॉय ऑफ इंडिया। ठीक है, ये इसकी काउंसिल के साथ रहेगा, यहाँ पे जो असिस्ट करेगी उसकी काउंसिल, और उसके नीचे कौन रहेगा, वाइसरॉय ऑफ इंडिया। ठीक है, तो ऐसे ऐसे पोस्ट अपग्रेड करते गए और आगे वो रूल करते गए।
ठीक है, हम अपना नेक्स्ट टॉपिक देख लेते हैं, इंडियन काउंसिल एक्ट 1892। ठीक है, इसके फीचर्स देख लेते हैं। यहाँ पे इंक्रीज कर दिए गए थे नंबर नॉन ऑफिशियल मेंबर के सेंट्रल में। ठीक है, नॉन ऑफिशियल मेंबर ये ध्यान रखना है, ये काफ़ी स्टेटमेंट में पूछा गया है, ऑफिशियल नॉन ऑफिशियल में आपको कंफ्यूज कर देते हैं UPSC. नॉन ऑफिशियल मतलब ये है कि other than government employ and government members, जैसे ज़मींदार हो गए, लैंडलॉर्ड्स हो गए, राजा महाराजा को एंड ऑल। ठीक है, तो सेंट्रल में इनकी जो नंबर इंक्रीज कर दिए गए, लेकिन जो प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल है वहाँ पे अभी भी ऑफिशियल मेजोरिटी उनकी ही थी, नॉन ऑफिशियल मेंबर को इंक्रीज नहीं किया गया था। ठीक है गाइस, प्रोविंस मतलब जैसे कि अब हमारे अभी करंट में स्टेट हो, होते हैं यूपी एमपी एंड ऑल, तो वहाँ पे ऐसे हुआ करते थे प्रोविंस, पहले प्रोविंस हुआ करते थे। ठीक है, अगर ये पूरा इंडिया है तो यहाँ पे एक प्रोविंस हो गया, फिर यहाँ पे एक अलग प्रोविंस हो गया, ऐसे टाइप के प्रोविंस में डिवाइड हुआ करता था। ठीक है, एंड वन मोर थिंग कि आपको थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहा होगा कि एग्जीक्यूटिव लेजिस्लेटिव ये क्या है, ये आगे हम फर्दर देखेंगे, लेकिन आप यहाँ पे ये समझ लीजिए लेजिस्लेटिव मतलब जो लॉ बनाते हैं, ठीक है, लॉ बनाने वाले, एंड एग्जीक्यूटिव आते हैं, देन एग्जीक्यूटिव मतलब ये जो एग्जीक्यूट करते हैं उसको, और फिर आते हैं अपने एक जुडिशरी। ठीक है, ये तीन बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आपको याद रखना है। ये लॉ बनाते हैं, ये उसे एक्शन में लाते हैं, एंड जुडिशरी उसे देखते हैं कि लॉ सही बनाया है या नहीं, ये कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग है या नहीं। ठीक है, और ये जो इम्प्लीमेंट कर रहे हैं कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग है या नहीं। एंड हमारे इंडिया में एग्जीक्यूटिव कौन कौन है, लाइक पीएम हो गया हमारा, ठीक है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर हो गए, then president, vice president, they all are executive. ये एग्जीक्यूट करते हैं लाइक स्कीम वगैरह जो आती है या फिर जो कोई मेन डिसीजन है वो इनके नाम पे होते हैं, प्रेसिडेंट के नाम पे स्कीम वगैरह ये लाते हैं। एंड साथ ही साथ लेजिस्लेटिव मतलब पार्लियामेंट, ठीक है, and parliament consist of three things. Parliament में तीन लोग आते हैं, एक तो प्रेसिडेंट आता है, ठीक है, और उसके बाद फिर आता अपना लोकसभा, और फिर आता अपना राज्यसभा। ठीक है, ये क्या करते हैं, ये सब मिलके लॉ बनाते हैं और ये जो चारों पांचों मिलके लॉ को इम्प्लीमेंट करते हैं। एंड जुडिशरी आपको पता है सुप्रीम कोर्ट है जो उसे देखती है कि लॉ कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग है या नहीं, और जो एग्जीक्यूटिव एग्जीक्यूट कर रहे हैं वो अकॉर्डिंग हो रहा है या नहीं। ठीक है, तो आगे देख लेते हैं हम। अब जैसे जैसे यहाँ पे इनके मेंबर को इंक्रीज किया गया, लेजिस्लेटिव काउंसिल के फंक्शन भी बढ़ा दिए गए। ठीक है, कैसे, जैसे कि यहाँ पे जैसे पहले बजट आता था तो पहले बजट रख देते थे एंड इम्प्लीमेंट हो जाता था, लेकिन अब जो यहाँ के जो मेंबर्स हैं वो अब क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं बजट से रिलेटेड, ठीक है, एग्जीक्यूटिव से कि ये क्यों है क्या है।
ठीक है, पहले ये पावर इनके पास नहीं थी, पहले सिर्फ जो बजट आता था वो आते थे, देखते और इम्प्लीमेंट हो जाता था, लेकिन अब वो एग्जीक्यूटिव से पूछेंगे ये बजट क्या है, क्यों है और इसे कैसे एग्जीक्यूट करेंगे। ठीक है, उसके बाद क्या हुआ, नॉमिनेशन हुआ कुछ नॉन ऑफिशियल मेंबर्स का। ठीक है, सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में नॉमिनेशन किया, किसने किया, वो किया वाइसराय ने। किसके रिकमेंडेशन से, एक तो प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल की रिकमेंडेशन से and second is Bengal chamber of commerce की रिकमेंडेशन से। ठीक है, नॉमिनेटेड मेंबर्स यहाँ पे नॉमिनेट किए गए। और उसके बाद फिर second thing is provincial legislative council, मतलब समझ लो कि स्टेट की लेजिस्लेटिव काउंसिल है, वहाँ पे किसने अपॉइंट किया, नॉमिनेट किया, वो गवर्नर ने किया। ठीक है, और किसके रिकमेंडेशन से किया, डिस्ट्रिक्ट बोर्ड की, म्यूनसिपलिटीज़ की, यूनिवर्सिटीज़ की, ट्रेड एसोसिएशन एसोसिएशंस की, ज़मींदार के और चेम्बर्स के अकॉर्डिंग यहाँ पे नॉमिनेट किया गया। ठीक है गाइस, तो यहाँ पे हमारा जो बोलते हैं कि यहाँ से बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट शुरू होता है हमारा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड का। बिकॉज अगर हिस्टोरिकल बैकग्राउंड में अगर आप अगर पास या प्रीवियस ईयर के अगर आपने अगर क्वेश्चन पेपर देखे हो तो जो 1909 जो एक्ट है उसके बाद फिर आया था 1919 एंड देन उसके बाद 1935, ये जो तीन है ये मैं कहना चाहता हूँ कि ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। आपको अगर हिस्टोरिकल बैकग्राउंड में अगर और कुछ अगर समझ नहीं आ रहा है, याद ना हो रहा है, तो आपको ये तीन तो बिल्कुल याद करने ही है बाय हुक और बाय क्रुक। ठीक है, क्योंकि यहाँ से आपके जो क्वेश्चन आने के जो चांसेस हैं वो मैक्सिमम होते हैं हिस्टोरिकल बैकग्राउंड में। ठीक है, तो अब हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे इंडियन काउंसिल एक्ट 1909। ठीक है, तो ये आपको तीन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हम अभी यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं। ठीक है गाइस, तो इसे मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स भी कहा जाता है। ठीक है, जो कि लॉर्ड मॉर्ले कौन थे, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, और लॉर्ड मिंटो थे वाइसरॉय ऑफ इंडिया। ठीक है, इसके फीचर्स देख लेते हैं हम। यहाँ पे लेजिस्लेटिव काउंसिल की साइज इंक्रीज कर दी गई थी, और ठीक है यहाँ पे इंक्रीज तो किए थे, लेकिन यहाँ पे आप सेंट्रल पे भी वो प्रोविंस दोनों पे इंक्रीज किए गए थे नंबर। ठीक है, पहले क्या होता, पहले सिर्फ सेंट्रल में इंक्रीज किए गए थे, वो भी नॉन ऑफिशियल मेंबर्स, लेकिन यहाँ पे यहाँ यहाँ पे दोनों पे इंक्रीज कर दिए गए। क्या कितने किए, 16 से 60 कर दिए गए। ठीक है, 16 से 60। लेकिन अभी भी official majority central legislative council में उन्हीं की थी। ठीक है, नॉन ऑफिशियल मेंबर को बढ़ाया गया था, देखा था हमने पहले। उसके बाद अब जो प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल है यहाँ पे अब नॉन ऑफिशियल मेजोरिटी को बढ़ा दिया गया था। ठीक है, पहले सेंटर में बढ़ा था नॉन ऑफिशियल को, अब यहाँ पे प्रोविंस में नॉन ऑफिशियल को बढ़ा दिया गया है।
ठीक है, अब जैसे पहले हमने देखा है कि अगर यहाँ पर अगर नंबर्स बढ़ाए तो उनके साथ ही साथ उनके फंक्शंस भी बढ़ा गए लेजिस्लेटिव काउंसिल्स के, दोनों लेवल पे, प्रोविंस पे भी और सेंटर पे। देखिए एग्जाम्पल हमने पहले क्या देखा था, पहले बजट से रिलेटेड वो क्रॉस क्वेश्चन एक पूछ सकता था कि हाँ आपने अगर बजट ये दिया है तो इसमें ये क्या है, कैसे इसे इम्प्लीमेंट होगा। लेकिन अब साथ ही और सप्लीमेंट्री क्वेश्चन मतलब ये कि आप एक और एक्स्ट्रा क्वेश्चन ही पूछ सकते हैं बजट से रिलेटेड या उससे रिलेटेड क्रॉस क्वेश्चन भी कर सकते हैं। पहले क्या सिर्फ एक ही क्रॉस क्वेश्चन कर सकते थे पर्टिकुलर थिंग से रिलेटेड, अब यहाँ पे और क्रॉस क्वेश्चन कर सकते हैं। ठीक है, सप्लीमेंट्री मतलब कि और ज़्यादा, ठीक है, एडिशनल, और साथ ही साथ रिजोल्यूशन भी मूव कर सकते हैं बजट से रिलेटेड। ठीक है, एंड गाइस ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट पॉइंट है इसका, ये तो UPSC का फेवरेट मान लीजिए। ठीक है, ये वन वर्ड में ही पूछ सकते हैं एंड स्टेटमेंट में भी। पहली बार यहाँ पे इंडियन को शामिल किया गया था वाइसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल में। ठीक है, और पहला जो इंडियन कौन था, ठीक है, एग्जीक्यूटिव काउंसिल क्या है ध्यान रखना है, यहाँ पे एग्जीक्यूटिव काउंसिल दिया गया है किसे, सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा को पहली बार इंडियन, पहला इंडियन था जिसे वाइसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल में ऐड किया गया था और इन्हें अपॉइंट किया गया था एज अ लॉ मेंबर। ठीक है, एज अ लॉ मेंबर इन्हें अपॉइंट किया गया था। उसके बाद गाइस, ठीक है, ये पॉइंट तो जैसे कि मैंने बताया है कि सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और साथ ही साथ इस इस एक्ट का जो फीचर है ना, ये इसे बोलते हैं सेपरेट इलेक्टोरेट यहाँ पे लाया गया था, पहली बार कम्युनल रिप्रेजेंटेशन किया गया था। मतलब ये है कि अब जो मुस्लिम है वो सिर्फ मुस्लिम को ही वोट देंगे और हिंदू सिर्फ हिंदू को ही वोट देंगे। ठीक है, तो यहाँ पे सेपरेट इलेक्टोरेट सबसे पहले किसके लिए लाया गया था, मुस्लिम के लिए लाया गया था। ये गाइस ये काफ़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको ये याद रखना है। इसलिए यहाँ से लीगलाइज हो गया था कम्युनलिज्म। कम्युनल मतलब ये कि कास्ट के बेसिस पे डिवाइड करना, ठीक है, कास्ट या फिर इनके बेसिस पे, रिलीजन के बेसिस पे। अब उसके बाद पे लॉर्ड मिंटो, जिनको कहा जाता है कि फादर ऑफ कम्युनल इलेक्टोरेट, क्योंकि यहाँ से स्टार्ट हुआ था सेपरेट इलेक्टोरेट। ठीक है गाइस, तो यहाँ पे हमारा पहला 1909 एक्ट खत्म होता है। अब आगे हम देखेंगे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919। ठीक है, तो 20 अगस्त को 1917 को ब्रिटिश गवर्नमेंट ने डिक्लेयर किया था पहली बार कि इसका ऑब्जेक्टिव है आ, इस एक्ट का कि यहाँ पे एक धीरे धीरे इंट्रोडक्शन करेंगे रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट का, रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट बनानी इंडिया के लिए, इसलिए ये एक्ट लाए जा रहे हैं। ठीक है, इसलिए यहाँ पे नाम दिया गया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919।
ठीक है, इसे मॉन्टेक चेल्म्सफोर्ड रिफॉर्म भी कहते हैं, बिकॉज जो लॉर्ड मॉन्टेक थे वो कौन थे अपने secretary of state, and Lord Chelmsford जो थे वो अपने थे वाइसरॉय ऑफ इंडिया। ठीक है, इस एक्ट के हम फीचर्स देख लेते हैं। ठीक है, यहाँ पे क्या हुआ था कि जो सेंट्रल का कंट्रोल था प्रोविंस में थोड़ा सा रिलैक्स हुआ था। रिलैक्स कैसे, वहाँ पर सेपरेट कर दिए गए थे पावर को। ठीक है, उनकी पावर को मतलब उनके सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग सेपरेट कर दिए थे। सब्जेक्ट मतलब जैसे कि अब हम आगे पढ़ेंगे कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में सेवन लिस्ट है, जहाँ पे एक सेंट्रल के कुछ सब्जेक्ट है जहाँ पे सेंट्रल ही रूल बनाएगी। ठीक है, एंड उसके बाद फिर यहाँ पे हमारे होते हैं एक जो स्टेट के होंगे और तीसरे होंगे कॉन्करेंट, मतलब इन दोनों को मिला के जो दोनों मिलके यहाँ पे रूल या लॉ बनाती है, रूल लाती है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या किया था, सेपरेट कर दिए थे प्रोविंस को सेंट्रल सॉरी सेंट्रल के सब्जेक्ट्स को। ठीक है, जैसे कि हमने यहाँ देखा सेंट्रल स्टेट को। उसके बाद फिर क्या हुआ कि यहाँ पे <coughs> अब दोनों अपनी अपनी लिस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे लॉ बनाते थे, लेकिन अभी यहाँ पे एक बात अभी भी ये थी कि यहाँ पे अभी भी सेंट्रलाइज था और यूनिटरी था, जो पूरा जो सिस्टम था गवर्नमेंट का, अभी भी पूरी जो कंट्रोल पावर थी सेंटर के हैंड में ही थी। ठीक है, बस सब्जेक्ट डिवाइड किए थे, मतलब ये कि कुछ जो फालतू सब्जेक्ट थे जो इतने इंपॉर्टेंट नहीं थे वो प्रोविंस को दे दिए गए थे। अब जैसे सब्जेक्ट डिवाइड किए उसके बाद फिर प्रोविंस को दो पार्ट में डिवाइड किया था इनके सब्जेक्ट्स को, एक तो ट्रांसफर्ड और एक रिजर्व। ठीक है, अब ट्रांसफर्ड सब्जेक्ट से रिलेटेड जो पावर थी वो गवर्नर के हाथ में थी। क्या गवर्नर क्या करता, एड ऑफ मिनिस्टर, मतलब ये है कि उनके मिनिस्टर से डिस्कस करने के बाद, ठीक है, उनसे मिनिस्टर से डिस्कस करने के बाद फिर ट्रांसफर्ड सब्जेक्ट पे वो जो रूल बनाते थे, लॉ लाते थे, उन पे लेजिस्लेट करते थे। उसके बाद फिर रिजर्व सब्जेक्ट। ठीक है, अब रिजर्व सब्जेक्ट में क्या हुआ कि यहाँ पे गवर्नर था उसकी एग्जीक्यूटिव काउंसिल के अकॉर्डिंग, ठीक है, <coughs> गवर्नर उसकी एग्जीक्यूटिव काउंसिल को रिस्पॉन्सिबल ना करते हुए अपने अकॉर्डिंग ले सकता था डिसीजन। ठीक है, तो रिजर्व सब्जेक्ट का क्या हुआ था, रिजर्व सब्जेक्ट अब गवर्नर उसकी एग्जीक्यूटिव काउंसिल के अकॉर्डिंग डिसीजन लेगा रिजर्व सब्जेक्ट्स पे। ठीक है, without being responsible to the legislative council. ठीक है, और यहाँ से एक और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो पूछा जाता है कि डीआरसी कहाँ पे इंट्रोड्यूस हुआ था, तो यहाँ से डीआरसी शब्द को इंट्रोड्यूस किया गया था गवर्नमेंट में। ठीक है, डीआरसी मतलब क्या होता है, डबल रूल, ड्यूअल गवर्नमेंट। ठीक है, यहाँ पे गवर्नर किसे, एड ऑफ मिनिस्टर, और फिर यहाँ पे गवर्नर एग्जीक्यूटिव काउंसिल के साथ डिस्कस करने के बाद, तो यहाँ से डबल गवर्नमेंट का स्टार्ट हो गया था, लेकिन ये अनसक्सेसफुल रहा था।
ठीक है, स्टेटमेंट में काफ़ी बार पूछती कि सक्सेसफुल रहा था या नहीं, ठीक है, कंफ्यूज करने के लिए तो आपको ध्यान रखना है कि इंट्रोड्यूस तो किया गया था लेकिन ये लार्ज लेवल पर अनसक्सेसफुल रहा था। ठीक है, एंड उसके बाद एक और जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है that is यहाँ पे पहली बार बाई कैमरलिज्म, ठीक है, बाई कैमरलिज्म स्टार्ट किया गया था, वो direct election in the country. Bicameralism guys क्या होता है, जैसे कि हमारे यहाँ होता है लोकसभा एंड राज्यसभा, ठीक है, यहाँ पे लोकसभा हो गई, यहाँ पे राज्यसभा हो गई, तो ये क्या हो गया, ये हो गया बाई कैमरलिज्म। ऐसे स्टेट में भी होता है, जिसे हम बोल सकते हैं कि स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली होती है, ठीक है, उसके बाद फिर होती है स्टेट की लेजिस्लेटिव काउंसिल, यहाँ पे बाई कैमरलिज्म बोल सकते हैं। हालांकि स्टेट की जो लेजिस्लेटिव काउंसिल है वो हर स्टेट में नहीं है, कुछ स्टेट में है जहाँ सिर्फ लेजिस्लेटिव असेंबली ही है। तो गाइस इसे बोलते हैं बाई कैमरलिज्म। तो ये स्टार्ट हुआ था यहाँ पे, उसके बाद फिर डायरेक्ट इलेक्शन स्टार्ट हुए थे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ये जो तीन पॉइंट बताए ना मैंने, एक ये हो गया अपना डीआरजी पहला, सेकंड होगा बाई कैमरलिज्म, थर्ड हो गया डायरेक्ट इलेक्शन कहाँ से स्टार्ट हुए थे। ये स्टेटमेंट में तीनों पॉइंट बहुत आराम से और इतनी बार पूछे गए, आपको याद रखना है। ठीक है, ठीक है, जैसे कि देखो बाई कैमरल लेजिस्लेचर मतलब अपर हाउस, जिसे हम बोलते हैं राज्यसभा, राज्यसभा को क्या बोलते हैं, अपर हाउस और काउंसिल ऑफ स्टेट, और लोअर हाउस इसे लेजिस्लेटिव असेंबली बोलते हैं, इसे लोकसभा के नाम से आज हम जानते हैं। ठीक है, और जो मेजोरिटी जो मेंबर्स थे वो डायरेक्ट इलेक्शन से चूज किए गए थे। ठीक है, डायरेक्ट इलेक्शन, डायरेक्ट इलेक्शन से इन्हें लिया गया था लेजिस्लेटिव असेंबली में और अपर हाउस में। ठीक है, अब देख लेते हैं यहाँ पे three of the six member of the viceroy executive council other than commander in chief were to be Indian. ठीक है, तो अब वाइसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल में आगे क्या होगा, छह मेंबर में से तीन मेंबर इंडियन होंगे other than commander in chief. Commander in chief मतलब ये कि ये आर्मी या मिलिट्री की पावर कमांडर इन चीफ के हैंड में होती है, तो यहाँ पे इंडियंस नहीं होंगे, बाकी दूसरी प्लेस पे तीन इंडियन होना कंपलसरी हो गए थे। ठीक है, उसके बाद फिर क्या हुआ, जो कम्युनल रिप्रेजेंटेशन पहले स्टार्ट किया था 1909 में सिर्फ मुस्लिम के लिए, अब उसे बढ़ाकर कहाँ पे कर दिया गया, सेपरेट इलेक्टोरेट को सिख के लिए भी बढ़ा दिया गया, इंडियन क्रिश्चियंस के लिए भी बढ़ा दिया गया, एंग्लो इंडियंस के लिए भी बढ़ा दिया गया और यूरोपियंस के लिए भी बढ़ा दिया गया। गाइस ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे स्टार लगा लीजिएगा। ये आपको याद करना है कि सेपरेट इलेक्टोरेट कहाँ पे मुस्लिम के लिए आया था, उसके बाद फिर कहाँ पे एक्सटेंड किया गया था इसे और किस किस के लिए एक्सटेंड किया गया था।
ठीक है, यहाँ पे आ, बोल सकते हैं कि UPSC डायरेक्ट पूछ लेती स्टेटमेंट में कि यहाँ पे वुमेन ऐड कर देती है, ठीक है, उनको भी लिया गया था क्या, या एस सी एस टी को भी ऐड किया गया था डिप्रेस क्लास को, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, उसके बाद फिर एक नया ऑफिस बनाया गया, high commissioner for India in London, और सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के हैंड में जो पावर थी, जो इंडिया से रिलेटेड, थोड़ी सी power high commissioner for India को भी दे दी गई, ताकि थोड़े फंक्शन वो भी परफॉर्म करेगा, इस पर ज़्यादा लोड नहीं रहेगा। उसके बाद फिर पब्लिक सर्विस कमीशन का इस्टेब्लिशमेंट हुआ था यहाँ पे, सेंट्रल पब्लिक सर्विस कमीशन, ठीक है, सेटअप हुआ था 1926 में फॉर रिक्रूटिंग सिविल सर्वेंट्स। ठीक है, पहले क्या, पहले सिर्फ ब्रिटिशर्स ही हुआ करते थे। उसके बाद फिर हमने देखा था लॉर्ड मैकॉले कमेटी, आपको अगर याद हो तो, जहाँ पे इंडियन सिविल सर्विस स्टार्ट की गई थी, ठीक है, मतलब आईएएस ऑफिसर एंड ऑल। उसके बाद फिर यहाँ पे अब रिक्रूटमेंट किया गया सेंट्रल पब्लिक सर्विस कमीशन का, पब्लिक सर्विस कमीशन का। ठीक है, उसके बाद पहली बार प्रोविंशियल बजट में, ठीक है, प्रोविंशियल बजट को सेंट्रल बजट को डिफ्रेंशिएट कर दिया गया था कि अब अपने अपने सेपरेट बजट आएंगे, प्रोविंस का अलग आएगा एंड सेंटर का अलग आएगा। ठीक है गाइस, तो यहाँ पे हमारा 1919 खत्म होता है। अब जो नेक्स्ट स्टार्ट होता है वो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। ठीक है, तो जैसे मैंने आपको बताया कि 1909, 1919 एंड 1935 ये तीनों काफ़ी इम्पोर्टेंट है, तो आपको बहुत केयरफुली ध्यान से सुनना है, समझना है। ठीक है, इसके फीचर्स देख लेते हैं। यहाँ पे पहली बार स्टेब्लिशमेंट हुआ था ऑल इंडिया फेडरेशन का, consisting of province and princely states. ठीक है, ऑल इंडिया फेडरेशन मतलब ये है कि यहाँ पे सेंटर रहेगा और यहाँ पे प्रोविंस रहेंगे। ठीक है, ये प्रोविंस हो गया एंड यहाँ सेंटर हो गया और यहाँ पे प्रोविंस हो गया। It act divided the powers between centre and units in terms three list. ठीक है, जैसे कि यहाँ पे डिवाइड किया, फेडरल सिस्टम आया, तो यहाँ पे तीन लिस्ट का फॉर्मूला स्टार्ट हो गया था। ठीक है गाइस, जैसे कि मैंने आपको लास्ट लास्ट पॉइंट में बताया था कि हमारे इंडिया में हम सेवन शेड्यूल में अभी कॉन्स्टिट्यूशन में तीन लिस्ट है, एक होती है अपनी सेंटर की, एक स्टेट की, एक अपनी कॉन्करेंट, जो इन दोनों को मिला के बनी है। ठीक है, ये वाली। तो यहाँ पे यहाँ से लिस्ट वाला सिस्टम स्टार्ट हो गया था। ठीक है, सेंटर के एंड में कितने थे, 59 आइटम्स थे। प्रोविंस के एंड में कितने थे, 54 आइटम्स। एंड कॉन्करेंट जहाँ पे दोनों मिलके बनाती वहाँ पे 36 आइटम्स हुआ करते थे। एंड रेसिडुअरी पावर मतलब ये कि जो इन तीनों के अंडर में नहीं आती, जो ना स्टेट के अंडर में आती, ना स्टेट के, ना ना ही इन दोनों को मिला के, ठीक है, तो वो पावर किसके हैंड में थी? वो वॉइसराय के हैंड में थी। और आज अगर हम अगर प्रेजेंट में देखें तो आज अगर सेंटर, स्टेट और कॉन्करेंट के अलावा जो पावर है, आज जो पावर है वो हमारे पार्लियामेंट के हैंड में होती है, रेसिडरी पावर्स। ठीक है, और यहाँ से फेडरेशन आया है, आ, बोल सकते हैं कि यहाँ से हमने फेडरल सिस्टम स्टार्ट हो चुका था। लेकिन इसकी जो मेन पॉइंट था कि यहाँ पे जो फेडरेशन वाला सिस्टम था वो यहाँ पे सक्सेसफुल नहीं रहा था, जैसे वहाँ पे डीआरसी सक्सेसफुल नहीं रहा था। बिकॉज प्रिंसली स्टेट कौन होते थे यहाँ पे? प्रिंसली मतलब जो कहते थे कि जो राजा महाराजा जो थे, ठीक है, जहाँ पर राजा रजवाड़े राज करते थे वो प्रिंसली स्टेट हुआ करते थे, उन्होंने ज्वाइन नहीं नहीं किया था, इसलिए फेडरेशन का सिस्टम ठीक से इम्प्लीमेंट नहीं हो पाया। ठीक है, जैसे हमने देखा था कि डीआरसी अबॉलिश कर दिया गया था प्रोविंस में, उसके बाद फिर यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया था प्रोविंशियल ऑटोनॉमी। ठीक है, उसके जगह पे क्या हुआ था, प्रोविंशियल ऑटोनॉमी को लिया गया था। उसने फिर अलाउ किया था कि ऑटोनॉमस यूनिट बन सकती है, अपने अकॉर्डिंग एडमिनिस्ट्रेशन कर सकते हैं एक पर्टिकुलर एरिया में। ठीक है, डिफाइन स्फीयर मतलब ये है कि एक पर्टिकुलर लिमिट तक उनको दी गई थी ऑटोनॉमस, ठीक है, ऑटोनॉमी दी गई थी उनके अंदर पावर एक पर्टिकुलर स्फीयर के लिए। इसके साथ ही साथ अगर उनको अगर पावर दी गई है, उनको थोड़ी सी अगर इंडिपेंडेंस दी गई है, तो वहाँ पे एक रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट का बनना स्टार्ट हो गया था प्रोविंस में। और उसके बाद फिर जो गवर्नर थे, गवर्नर एडवाइस लेते थे मिनिस्टर से, वो रिस्पॉन्सिबल होते थे प्रोविंशियल लेजिस्लेचर को। ठीक है, जैसे कि आज हम देखते हैं, आज हमारे स्टेट में कौन होता है, आज गवर्नर होता है, फिर यहाँ पे आता है अपना सीएम, ठीक है, मुख्यमंत्री, चीफ मिनिस्टर, और फिर यहाँ आते हैं अपने स्टेट के काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स। ठीक है, ये काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होते हैं। तो काउंसिल ऑफ ये इनका हेड होता है, तो ये इनसे डिस्कस करता है, उसके बाद फिर जो कुछ लाते हैं वो इसके पास जाता है। मतलब ये कि एक लिंक है इन दोनों के बीच में। तो जैसे कि जैसे मैंने आपको बताया कि हम जो पढ़ रहे हैं ना, हमारा मेन मुद्दा वही कि हमको जानना है कि आज जो हम फॉलो कर रहे हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, उसे हमने कहाँ से समझा, हमने उसे कहाँ से लिया गया, उसका फ्रेमवर्क कहाँ स्टार्ट हो चुका था। ठीक है, जैसे यहाँ पे गवर्नर उसके मिनिस्टर एड एंड एडवाइस मिनिस्टर से काम कर रहा है, और जो प्रोविंशियल लेजिस्लेचर को रिस्पॉन्सिबल होते थे। ठीक है, लेकिन हुआ क्या कि 1937 में इफेक्ट में आया था, लेकिन बाद में 1939 में डिसकंटिन्यू हो गया था। ठीक है, तो यहाँ पे डीआरसी ले लो या फिर फेडरल ले लो, यहाँ पे कोई सी भी जो एक्ट लाए थे वो ज़्यादा टाइम तक नहीं चला था।
ठीक है, आगे देख लेते हैं हम। <coughs> अब यहाँ पे हुआ क्या कि पहली बार जो बाइक्रेम बाइकैमरलिज्म जो लाया गया था वहाँ पे 11 में से 6 प्रोविंस ने स्टार्ट कर दिया गया था, वहाँ पे इंट्रोडक्शन हो चुका था और वो फॉलो कर रहे थे। और कौन कौन से थे वो? वो था बंगाल, बॉम्बे, मद्रास, बिहार, आसाम, यूपी, ठीक है, जो आज हम उत्तर प्रदेश कहते हैं उससे पहले यूनाइटेड प्रोविंस क्या करते थे। यहाँ पे बाइकैमरलिज्म स्टार्ट हो चुका था लेजिस्लेटिव काउंसिल के साथ, जिसे अपर हाउस कहते हैं, और सेकेंड इज लेजिस्लेटिव असेंबली जिसे लोअर हाउस कहा जाता है स्टेट में। मतलब जैसे मैंने आपको बताया था कि स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली और स्टेट की लेजिस्लेटिव काउंसिल, मतलब ये समझ लो कि स्टेट का लोकसभा और स्टेट का राज्यसभा। लेकिन फिर भी थोड़ी बहुत रिस्ट्रिक्शन उनके ऊपर थी अभी भी वहाँ पे उसका। ठीक है गाइस, जैसे मैंने आपको पहले डिस्कस किया था कि यहाँ पे कम्युनल रिप्रेजेंटेशन वो आगे बढ़ा दिया गया। अब किन किन के लिए बढ़ाया, ये इंपॉर्टेंट है, ये काफ़ी बार पूछा गया, जैसे मैंने आपको बताया था स्टेटमेंट में। यहाँ पे डिप्रेस क्लास के लिए, ठीक है, शेड्यूल कास्ट के लिए, डिप्रेस कास्ट मतलब शेड्यूल कास्ट के लिए बढ़ा दिया गया था, और साथ ही साथ वुमन एंड लेबर वर्कर्स के लिए भी बढ़ाया गया था। ऐसे ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है इस एक्ट का, आपको ये तो राइट जाना चाहिए कि सबसे पहले हमने 1909 में देखा था कि वहाँ पे सिर्फ मुस्लिम के लिए था सेपरेट इलेक्टोरेट, उसके बाद धीरे धीरे यूरोपियंस के लिए, एंग्लो इंडियंस के लिए, सिख के लिए, इसे ऐसे बढ़ाया गया। लेकिन अब यहाँ पे क्या, यहाँ पे अब डिप्रेस क्लास के लिए भी बढ़ा दिया गया और साथ ही साथ वुमन और लेबर को भी उसमें शामिल कर लिया गया। ठीक है, उसके बाद फिर <clears throat> it abolish the council of India, ठीक है, काउंसिल ऑफ इंडिया को अबॉलिश कर दिया गया और इस्टेब्लिश किया गया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1858 में जो था। ठीक है, और जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट था जो इंडिया के लिए, उसे अब एक एडवाइजरी टीम के साथ बनाया गया। ठीक है, उसके बाद फिर इस फ्रेंचाइजी को एक्सटेंड कर दिया और 10% टोटल पॉपुलेशन को राइट दे दिया गया कि वो भी वोट कर सकते हैं। ठीक है गाइस, ध्यान रखना कि सिर्फ 10% को यहाँ पे वोटिंग राइट मिला था। ठीक है, और साथ ही साथ आरबीआई का एस्टेब्लिशमेंट भी तभी हुआ था। ठीक है, करेंसी और क्रेडिट के फ्लो को कंट्रोल करने के लिए कंट्री में। ठीक है, आपको याद रखना आरबीआई, आप सबको याद होना चाहिए कि आरबी आरबीआई का एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था। इसकी एग्जैक्ट अगर ईयर देखा जाए तो ये आई थिंक 1934 में हुआ था ये। ठीक है, उसके बाद फिर establishment of not only a federal public service commission, ठीक है, फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन के साथ ही साथ प्रोविंशियल पब्लिक सर्विस कमीशन की भी स्थापना यहाँ पे हो गई थी, और जॉइंट पब्लिक सर्विस कमीशन दो और दो से ज़्यादा प्रोविंस के लिए, ठीक है, जॉइंट मतलब दो या दो से ज़्यादा प्रोविंस के लिए आ, हो सकते हैं एक सिंगल पब्लिक सर्विस कमीशन। और उसके बाद फिर यहाँ पे फेडरल कोर्ट का भी इस्टेब्लिशमेंट हुआ था जो कि सेटअप हुई थी 1937 में। ठीक है गाइस, तो यहाँ पे हमारा कवर होता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। आपको मैंने तीनों समझा दिए, ये गाइस काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपको ध्यान रखना है कि आपको लेक्चर देखने के बाद कम से कम एक बार बुक से रिवाइज ज़रूर करना है और आपको लिंक करना है कि हमने कैसे पढ़ा है, कैसे समझा है, एंड कौन से point exam point of view से काफ़ी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि हमें हार्ड वर्क के साथ साथ अभी स्मार्ट वर्क भी करना है। तो आपको सिर्फ वही चीज़ कवर करवा रहा हूँ मैं जो एग्ज़ाम में पूछने के चांसेस ज़्यादा है। ठीक है, तो अब हम देखेंगे आगे इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947। ठीक है, इसके फीचर्स देख लेते हैं हम। यहाँ पे ब्रिटिश रूल एंड हो गया था 1947 में। ठीक है, आप सबको पता है उन्नीस सौ सैंतालीस में हमको आज़ादी मिली थी, तो यहाँ पे ब्रिटिश रूल को एंड कर दिया गया था और इंडिया एक इंडिपेंडेंट सोवरेन स्टेट घोषित कर दिया गया था 15 अगस्त 1947 को। ठीक है, आप सबको पता है कि 15 अगस्त को हमको आज़ादी मिली थी। ठीक है, इंडिपेंडेंट सोवरेन मतलब ये है कि इंडिया के डिसीजन इंटरनली और एक्सटर्नली अब बाउंड नहीं है, वो अपने अकॉर्डिंग डिसीजन ले, अपने अकॉर्डिंग काम करेगा। अब वो जो भी करेगा वो किसी और को रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा। जैसे क्या होता था कि फिर अगर कुछ भी इंडियंस काम करते तो ब्रिटिश गवर्नमेंट इंटरफेयर करता था। अब ब्रिटिशर्स का रूल खत्म हो चुका है, इंडिया इंडिपेंडेंट हो चुका है, तो अब इसका डिसीजन भी क्या होंगे, सोवरेन होंगे। ठीक है, उसके बाद फिर यहाँ पार्टीशन ऑफ इंडिया, आप सबको पता है कि इंडियन पाक का पार्टीशन कैसा, अगर आपने अगर थोड़ा सा अगर मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ा हो, थोड़ा सा अगर बैकग्राउंड देखा हो, तो उसमें आप सबको पता होगा कि पार्टीशन कैसे हुआ था, क्यों हुआ था। तो यहाँ पे दो इंडिपेंडेंट डोमिनियन की स्थापना हुई थी, ठीक है, एक इंडिया एंड एक Pakistan, with right to succeed from the British Commonwealth. Right to succeed from the British Commonwealth मतलब कॉमनवेल्थ मतलब आ, वो वो कंट्री या फिर वो एरिया जहाँ पर ब्रिटिश ने राज किया है, जहाँ पर ब्रिटिश ने कंट्रोल किया है। तो राइट टू सक्सीड मतलब ये है कि अब उसके अंडर में नहीं आता, अब उनके अकॉर्डिंग वो काम कर सकते थे और चाहे तो कॉमनवेल्थ से बाहर हो सकते थे। ये राइट थी दोनों को, इंडिया को भी और पाकिस्तान को भी।
ठीक है। अब यहाँ पे जो वाइसरॉय की जो पोस्ट बनाई गई थी उसे अबॉलिश कर दिया गया, ठीक है, वाइसरॉय को हटा दिया गया यहाँ पे। और हर डोमिनियन को अब एक गवर्नर जनरल की पोस्ट से आ, मतलब ये कि गवर्नर जनरल अब उनके हेड होंगे, वाइसरॉय नहीं होंगे, ठीक है। By the British king on the advice of the dominion cabinet. जो यहाँ की जो इंडिया की जो कैबिनेट होती थी या फिर जो पाकिस्तान की जो कैबिनेट है वो जिसे एडवाइस करेगी किंग को, मतलब जो एडवाइस करेगी किंग को कि हमें ये चाहिए हमारा गवर्नर जनरल, उसे बनाया गया, ठीक है। <coughs> और उसके बाद फिर साथ ही साथ जो क्वीन एलिजाबेथ या फिर बोल सकते हैं जो वहाँ के जो महारानी थी, जो गवर्नमेंट थी, जो ब्रिटेन की जो महारानी थी, अब वो उनकी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होगी इंडिया की गवर्नमेंट से या फिर पाकिस्तान की गवर्नमेंट से, अगर यहाँ पर अगर आप कुछ भी हो तो, ठीक है, क्योंकि अब इंडिपेंडेंस मिल चुकी थी तो उन्होंने बोला कि आप तुम्हारे ऊपर है, तुम अपने अकॉर्डिंग अपने इंडिया को रूल करो और आगे चलाओ, ठीक है। और साथ ही साथ यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली भी बनाई गई दोनों डोमिनियंस के अकॉर्डिंग, ठीक है, फ्रेमवर्क बनाने के लिए अपने अपने एरिया में अपने अपने कंट्री में सबने अपनी कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली बनाई, ठीक है, अपने अपने नेशन के अकॉर्डिंग। और जितने भी जो ब्रिटिश पार्लियामेंट ने जो एक्ट बनाया था, रूल्स एंड रेगुलेशन बनाए थे, वो आप खत्म कर सकते हैं, और चाहे तो वो अपने इंडिपेंडेंस एक्ट के अंदर भी इंक्लूड कर सकते हैं उनके बनाए गए कुछ कानून को, ठीक है। तो समझ सकते हैं कि जो हमने पहले देखा इंडिपेंडेंस के बाद हमने कुछ प्रोविजन अपने कॉन्स्टिट्यूशन में अभी भी जो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने रूल किया था उसमें से लिए हुए और आज भी हम फॉलो कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं। अब यहाँ पे सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को अबॉलिश कर दिया था उस ऑफिस को, ठीक है, और उसके जो सारे जो फंक्शन थे, ठीक है, ट्रांसफ़र कर दिए गए थे किसे, secretary of state for Commonwealth affairs, ठीक है, कॉमनवेल्थ अफेयर्स के हैंड में सब दे दिए गए थे, ठीक है। कॉमनवेल्थ मैंने आपको बताया कि जहाँ जहाँ पे अब आ, इसने रूल किया है उसे कॉमनवेल्थ में इंक्लूड किया गया था, जहाँ पे ब्रिटिश ने या फिर यूके ने, ब्रिटेन ने रूल किया है। उसके बाद फिर यहाँ पे ब्रिटिश जो बोलते कि सर्वोपरि था वहाँ पे उनको हटा दिया गया, ठीक है, over the Indian princely states and treaty relation with tribal areas from August 15 1947, ठीक है। जो भी उन्होंने संधि वगैरह जो साइन की थी प्रिंसली स्टेट से या फिर वहाँ के जो आदिवासी एरिया से वहाँ के लोगों से, तो वो भी सब अब खत्म हो चुकी थी, किससे, 15 अगस्त 1947 के बाद से।
ठीक है। और उसके साथ ही साथ फ्रीडम फ्रीडम दे दी गई थी इंडियन प्रिंसली स्टेट्स को कि वो चाहे तो ज्वाइन कर ले इंडिया को या फिर पाकिस्तान डोमिनियन को, या फिर वो इंडिपेंडेंट रह सकते हैं, ठीक है। गाइस हम बोल सकते हैं कि ये काफ़ी बड़ा लूप होल रहा हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, मतलब कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं बोल सकते कि जो ब्रिटिशर्स ने ये जो डिमांड रखी थी प्रिंसली स्टेट के आ, सामने कि वो इंडिया को भी ज्वाइन कर सकता है, पाकिस्तान को भी, और इंडिपेंडेंट भी रह सकता है। तो अगर आपने अगर थोड़ा सा अगर मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ा हो तो आपने देखा होगा जूनागढ़ और जम्मू कश्मीर यहाँ के जो राजा थे या फिर हैदराबाद के, इन्होंने बोला था कि हम इंडिपेंडेंट रहेंगे एंड ऑल। एंड इंडिया चाहता था कि वो डेमोक्रेसी लाए अपना और इंडिपेंडेंट रहे। तो इस वजह से हमको काफ़ी प्रॉब्लम देखना पड़ी थी 1947 के बाद भी, ठीक है। उसके बाद फिर it provided the governance of each dominions in the province by the government of India Act 1935, ठीक है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 को अब तक वो चला सकते हैं, वो नए कॉन्स्टिट्यूशन जब तक ना बने, ठीक है। मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में जो रूल्स आए थे उसके अकॉर्डिंग वो अपनी जो सरकार है, अपने जो गवर्नेंस है चला सकते हैं जब तक नया कॉन्स्टिट्यूशन ना बने और जब तक उसमें कुछ मॉडिफिकेशन ना किया जाए डोमिनियंस के द्वारा, ठीक है। और अब जो ब्रिटिश मोनार्च था, जो उनकी जो मोनार्च मतलब बोल सकते हैं कि उनका एक राज, अकेले का राज जो था, ठीक है, ये वीटो करने के लिए, बिल्स वीटो मतलब समझ लो कि रोक देना, अपने हैंड में पावर लेना, ठीक है, वीटो मतलब टू स्टॉप या फिर रोक देना, रिजर्व कर लेना, उससे रिलेटेड जो पावर थी या फिर आस्क फॉर रिजर्वेशन, कुछ बिल पे जो रिजर्वेशन था वगैरह एंड ऑल, उनके अप्रूवल के अकॉर्डिंग, ये सब जो भी था वो अब गवर्नर जनरल के हैंड में था, ठीक है। The right was reserve for the governor general, अब वो सब गवर्नर जनरल के हैंड में था और गवर्नर जनरल के हाथ में फुल पावर थी, उससे बिल के रिलेटेड जितनी पावर थी सब गवर्नर जनरल के हैंड में थी <coughs> और वो उसके मेजेस्टी के अकॉर्डिंग कर सकता था, ठीक है गाइस। तो यहाँ पे हमारा 1947 का हम लास्ट पॉइंट देख लेते हैं। It discontinued the appointment to to civil services and reservation of post by the Secretary of State for India, ठीक है। यहाँ पे जो सिविल सर्विसेज में सिविल सर्विसेज में जो अपॉइंटमेंट था, रिजर्वेशन था पोस्ट का, उसे अब हटा दिया गया था, ठीक है। लेकिन जो 15 अगस्त 1947 के पहले जो सिविल सर्विसेज अपॉइंट किए गए थे अभी भी वो कंटिन्यू कर रहे थे एज अ सिविल सिविल सर्वेंट्स, ठीक है। आप सबको पता होगा कि लॉर्ड माउंटबेटन हमारे ये बोल सकते हैं कि इंडिया डोमिनियन के गवर्नर जनरल बने थे। पहले गवर्नर जनरल इंडिया के कौन थे? लॉर्ड माउंटबेटन, ठीक है। और उसके बाद अगर हम अगर देखेंगे तो who was the first governor general of India, ठीक है, ऑफ द इंडिपेंडेंट डोमिनियन, ठीक है। इंडिपेंडेंस के बाद पहला इंडियन कौन था गवर्नर जनरल का, तो वो था अपना श्री राजगोपालाचार्य, ठीक है, श्री राजगोपालाचार्य थे। हम आगे पढ़ेंगे, देखेंगे, आपको कंफ्यूजन नहीं होगा। तो गाइस हमारा यहाँ पे सेकेंड लेक्चर खत्म होता है, वो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड पूरा खत्म होता है। एंड मेक श्योर कि आप घर पे जाके एक बार बुक से रीड ज़रूर करें, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि हमने सिर्फ इम्पोर्टेंट पॉइंट ही कवर किए हैं यहाँ पे, तो आपको ये तो पढ़ना ही है लेक्चर में जो है, उसके साथ ही साथ बुक में जाकर उसके आसपास जो आपको लग रहा है वो भी एक बार देखना है, ताकि आप लिंक कर सको कि कहाँ कहाँ से रूल्स आए, कैसे बेस बना है। ठीक है guys, so thank you so much, all the best, good luck, revision ज़रूर करिएगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, थैंक यू सो मच।